Hey everyone, welcome to JK Civil Services. आज का लेक्चर जो है वो आपका एड्रेस मैचिंग पे रहने वाला है, जो कि REASONING का लेक्चर है। और आज के लेक्चर पे जाने से पहले I would like to tell you that if you want PDFs और नोट्स और टेस्ट और टेस्ट तो वो आपको JK Civil Services app पे मिलेंगे और ऐप का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, हम लोगों की REASONING की क्लासेस चल रही है एंड आज का जो टॉपिक है दैट इज़ एड्रेस मैचिंग। देखिए, एड्रेस मैचिंग में आपको क्या करना होता है, आपको एक डेफिनेशन दी होगी, ओके, डेफिनेशन दी होगी जिसको आप एक सिचुएशन भी मान के चल सकते हैं, एक सिचुएशन दी होगी या एक डेफिनेशन दी होगी, उसके बेसिस पे फिर आपको चार ऑप्शंस दिए होंगे और फिर आपको बताना है कि इस डेफिनेशन के बेसिस पे चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, जब हम अभी क्वेश्चंस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आप देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, अ गारंटी, एक सेकेंड, हाँ जी, तो फर्स्ट क्वेश्चन है a guarantee is a promise, a guarantee is a promise और assurance that attests to the quality of a product that is either, देखिए क्या बोल रहे हैं, बोल रहे हैं गारंटी। गारंटी क्या है, गारंटी एक प्रॉमिस है। कैसा प्रॉमिस, एक प्रोडक्ट के लिए प्रॉमिस किया जाता है। कब कब, given in written by the manufacturer, या तो वो मैन्युफैक्चर क्या देता है, रिटन में देता है, और given verbally by the person selling the product, या तो वर्बली यानी कि ओरल यानी कि सिर्फ मुँह से, यानी कि सिर्फ बोलता है, लिख के कुछ नहीं देता, बट रिटन में क्या करता है वो लिख के देता है। अब देखिए क्वेश्चन को पहले समझ लीजिए, बोल रहे हैं which situation below is the best example of guarantee. Guarantee का जो आपको मतलब है वो आपको समझा दिया गया है क्वेश्चन में। फिर बोला गया है कि नीचे चार ऑप्शंस दिए होंगे, उसमें से कौन सी सिचुएशन गारंटी की एग्जाम्पल है। ठीक, देखिए गारंटी आपको पता है जब हम किसी शॉप पे जाते हैं और क्वेश्चन में भी आपको बता रखा है, गारंटी जो है वो वर्बली होती है, वो रिटर्न होती है, ठीक है, या वर्बल होती है। ठीक है, वर्बल यानी कि जो ओरल यानी कि मुँह से बोली हुई, या तो ज़ुबानी कोई बोलता है कि ठीक है अगर आपका प्रोडक्ट ख़राब हुआ तो मैं आपको नया दे दूंगा, या तो कोई हमें लिख के देता है पेपर पे कि अगर आपका प्रोडक्ट ख़राब हुआ तो मैं आपको नया दे दूंगा। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हो सकती हैं। और ये गारंटी जो है ये एक प्रॉमिस होता है जो कौन करता है, सेलर करता है। सेलर करता है किसके साथ, बायर के साथ। सेलर करता है बायर के साथ, यानी कि बेचने वाला करता है खरीदने वाले के साथ। बोलता है कि जो प्रोडक्ट मैंने आपको बेचा है अगर उसमें कोई ख़राबी निकली तो मैं आपको वो प्रोडक्ट क्या दूंगा, उसके बदले में दूसरा दे दूंगा या पैसे ही वापस दे दूंगा। या तो ये बात वो रिटर्न में कहता है या तो ये बात वो ज़बानी कहता है। अब देखिए अब आपको सिचुएशन में क्या पूछा गया है।
अब देखिए सिचुएशन क्या है। Melissa purchases a DVD player with the highest consumer rating in its category. बोल रहा है कि डीवीडी प्लेयर क्या होता है, डीवीडी प्लेयर एक, उसमें आप लोग सीडी डाल देते थे, जो गोल सीडी होती थी उसमें आप लोग वो डाल देते थे और वो सीडी आपकी टीवी पे चल जाती थी, ठीक। अर्लियर जो पुराने ज़माने में ऐसा होता था। तो यहाँ पे तो गारंटी की बात की नहीं है, तो ये तो ऑप्शन तो सीधा सीधा गलत हो जाता है, ठीक। दूसरा ऑप्शन है the sales person advises Colbert, Colbert कोई इंसान है, to be sure that he buys an air conditioner with a guarantee. तो सेल्स पर्सन यानी कि कोई बेचने वाला जो है वो बोल, चीज़ें बेचने वाला बोलता है कॉलबर्ट को, किसी इंसान को बोलता है कि आप श्योर रहना किस मामले में कि एयर कंडीशनर जब परचेज़ करोगे यानी कि एसी जब परचेज़ करोगे तो वो गारंटी के साथ परचेज़ करना, ठीक है। तो इसमें गारंटी की, गारंटी के साथ परचेज़ करना, लेकिन ये कहाँ पे बोला गया है कि गारंटी का मतलब क्या है, गारंटी का मतलब तो कहीं पे एक्सप्लेन किया नहीं है, ठीक। अब देखिए तीसरा, the local auto body shop specialises in refurnishing and selling used cars, ठीक है। तो बोल रहा है कि एक ऑटो बॉडी शॉप जो है वो क्या क्या करता है, वो refer, refurnishing and selling of cars, बोल रहे हैं कि वो यूज्ड कार्स को क्या करता है, ठीक करता है और फिर उन्हीं को बेच देता है, ठीक है। तो इसमें भी गारंटी की बात नहीं हो रही है। अब देखिए लोरी, लोरी कोई इंसान है, buys a used digital camera, उसने एक सेकेंड हैंड डिजिटल कैमरा जो है कैमरा बाय किया, ठीक है, फ्रॉम हर कोवर्कर, अपने ही साथ उसकी एक कोवर्कर थी, उसी से उसने लोरी ने क्या किया, एक कैमरा परचेज किया, ठीक। Who says that she will refund Lori's money, और इस कोवर्कर ने क्या कहा, लोरी को कहा कि मैं तुम्हारे पैसे वापस दे दूंगी if the camera's performance is not of the highest quality. तो यहाँ पे आपको गारंटी का मीनिंग जो है वो बिल्कुल बिल्कुल क्लियरली समझ आ रहा है, ठीक। लोरी एक इंसान है, उसने अपने कोवर्कर से एक कैमरा लिया है, कोवर्कर ने वापस उसको क्या बोला है कि मैं तुम्हारे पैसे रिटर्न कर दूंगी अगर ये कैमरा में कोई भी अच्छा क्वालिटी का परफॉर्मेंस इसने नहीं दिया। तो ये गारंटी का बिल्कुल सही एग्जाम्पल है, ठीक। ऐसे ही आपको क्वेश्चन दिया होगा, उसमें कुछ एक्सप्लेन किया होगा, फिर आपको बाकी सिचुएशन में उसके बेसिस पे ऑप्शंस बताने होते हैं, ठीक। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, applying for seasonal employment occurs when a person requests to be considered for a job that is dependent on a particular season or time of year. तो क्या बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि सीजनल एम्प्लॉयमेंट, सीजनल एम्प्लॉयमेंट तब हो जाती है जब एक पर्सन जो है वो क्या करता है सीज़न के बेसिस पे, यानी कि विंटर, समर, ऑटम, स्प्रिंग, इन सारे सीज़न के बेसिस पे क्या करता है। हो सकता है वो सिर्फ विंटर में काम कर रहा हो, हो सिर्फ वो सिर्फ समर में काम कर रहा हो, हो सकता है वो सिर्फ स्प्रिंग में काम कर रहा हो। तो क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि सीजनल एम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब है, जब कोई इंसान सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर सीज़न में काम करे या एक टाइम पीरियड में काम करे। मान लीजिए उसने कब किया, उसने मई से लेकर अगस्त तक काम किया, तो ये समर का सीज़न है, ठीक है, तो ये भी सीजनल एम्प्लॉयमेंट में आ जाएगा, तो उसको हम बोलेंगे सीजनल एम्प्लॉयमेंट। अब क्या बोल रहे हैं, which situation below Is the best example of applying for seasonal employment. नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी स्टेटमेंट बेस्ट डिस्क्राइब करती है सीजनल एम्प्लॉयमेंट को? चलिए आप देखते हैं। Matthew prefers jobs that allows him to work outdoors. Outdoor and indoor क्या होता है? देखिए आउटडोर होता है मेनली फील्ड में काम करना, ठीक है, फील्ड में, एंड इंडोर होता है अंदर ऑफिस में ही काम करना। अब देखिए जिसका कागजी काम होगा, डॉक्यूमेंटेशन का काम होगा, वो तो ऑफिस में ही करेगा। अब मान लीजिए कोई फिजिकल एजुकेशन का टीचर है, स्पोर्ट्स टीचर है, तो उसका तो आउटडोर काम होगा। तो वैसे ही क्या बोल रहे हैं कि मैथ्यू जो है वो आउटडोर जॉब क्या करता है, प्रेफर करता है, यानी कि वो बाहर ही फील्ड में काम करना प्रेफर करता है। तो इसमें सीजनल एम्प्लॉयमेंट तो आया ही नहीं, ठीक है, तो ये तो सीधा सीधा हमारा गलत हो जाएगा ये ऑप्शन। दूसरा क्या है, Lucinda makes an appointment with the beach resort restaurant manager to interview for the summer waitress position that was advertised in the newspaper. ये इसको भी आप छोड़ दीजिए। थर्ड क्या है, Doug's ice cream shop stays open until 11 P M during the summer months. बोलता है ये डॉग्स जो है ये कोई इंसान है, इसका एक आइसक्रीम शॉप है। तो ये क्या बोल रहा है, इसका आइसक्रीम शॉप जो है वो क्या रहता है, वो ओपन रहता है कब तक, 11 पी एम तक, रात के 11 बजे तक, कब, समर मंथ्स में। तो ये एम्प्लॉयमेंट का है, इसमें कोई apply, applying for seasonal employment बताना है, बताना है कि कौन अप्लाई, कोई अप्लाई कर रहा है, तो इसमें तो कोई अप्लाई कर ही नहीं रहा है, ये तो अपनी शॉप चला रहा है। इसमें भी ये अप्लाई नहीं कर रहा था, इसका कहने का मतलब ये था कि इसको आउटडोर जॉब ज़्यादा प्रेफर करता है, ठीक। अब देखिए सेकंड वाले ऑप्शन में, सेकंड वाला ऑप्शन बोल रहा है लुसिंडा, कोई इंसान है, मेक्स एन अपॉइंटमेंट, वो एक अपॉइंटमेंट करता है with the beach resort restaurant manager के साथ, एक मैनेजर के साथ। किसका manager, beach, beach resort restaurant, एक रेस्टोरेंट का मैनेजर है, ठीक है, उसके साथ लूसिंडा क्या करता है, अपॉइंटमेंट करता है और बोलता है इंटरव्यू में, ये बोलता है आ, किसके लिए इंटरव्यू करता है, for the summer waitress position that was advertise in the newspaper, ठीक। मतलब रेस्टोरेंट का मैनेजर जो है उसके साथ इंटरव्यू पे जाता है कौन, लूसिंडा, ठीक, और बोलता है कि मैं किस चीज़ के लिए अप्लाई करने आया हूँ, समर वेट्रेस के लिए। ये लड़की है, बोल रहा है कि मैं समर वेट्रेसिंग के लिए, समर वेट्रेसिंग के लिए क्या करने आया हूँ, पोजीशन के लिए आया हूँ, और मुझे समर में ही, समर में ही वेटर का काम करना है, ठीक है, सिर्फ समर में। वेटर होता है ना, जो हमारे जैसे हम बैठे होते हैं, जो हमारे लिए चाय पानी लेकर आए रेस्टोरेंट में, उनको वेटर्स कहते हैं। तो ये क्या कर रहा है, ये लूसिंडा जो है इंटरव्यू देने जा रहा है किसके लिए, समर, समर वेट्रेसिंग करने के लिए, यानी कि सिर्फ समर्स में वो वेटरिंग करने के लिए तैयार है, उसके बाद वो, वो वेट्रेस वगैरह का काम करने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है, वेटर्स का काम करने के लिए तैयार नहीं है। समझ लग गया। तो that means ये क्या है, this is applying, this is an example of applying for seasonal एम्प्लॉयमेंट के लिए, ठीक है। I hope clear हो गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए, in the Maple Hill school district a five day suspension occurs when a student is not permitted to attend school for five days. तो कहता है कि एक स्कूल है maple high maple hill school है, अगर उसमें बच्चा जो है occurs when a student is not permitted to attend school for five days, एक बच्चे को सस्पेंड तब माना जाता है जब वो क्या करे, जब वो क्या करे, जब वो पाँच दिन के लिए उसको स्कूल अटेंड ना करने दे तो उसको सस्पेंड माना जाता है, ठीक। और कब, कब किस की चीज़, किस चीज़ के लिए उसको सस्पेंड किया जा सकता है, फिजिकली असॉल्टिंग अनदर स्टूडेंट। अगर वो फिजिकली, फिजिकली यानी कि अगर वो मारपीट करता है दूसरे लड़के के साथ, अ टीचर और अ स्कूल एम्प्लॉई, चाहे स्कूल एम्प्लॉई के साथ करे, चाहे स्टूडेंट के साथ करे, चाहे टीचर के साथ करे, तीनों केसेस में अगर वो मारपीट करता है तो उसको क्या करेंगे, उसको सस्पेंड कर देंगे पाँच दिन के लिए। दूसरा केस कब है, विलफुली डिस्ट्रॉइंग और डिफेसिंग स्कूल प्रॉपर्टी, ठीक है। अगर वो स्कूल प्रॉपर्टी को भी कोई भी हार्म पहुंचाता है यानी कि तोड़ फोड़ करता है तो भी उसको क्या कर दिया जाएगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा पाँच दिन के लिए। Which situation below is the best example of five day suspension. अब बता रहा है कि नीचे आपको चार सिचुएशंस दी गई हैं, इन चारों में से कौन सी बेटर सूट करती है फर्स्ट स्टेटमेंट के साथ, यानी कि कौन सी एग्जाम्पल सही है किसकी, सस्पेंशन की, ठीक। अब देखिए, Lilian gets caught cheating on a maths test for the second time and is suspended from school. देखिए चीटिंग का, चीटिंग का स्टेटमेंट में बिल्कुल भी जिक्र नहीं किया गया था। एक तो मारपीट का, फिजिकल असॉल्ट का किया गया था और एक तो तोड़ फोड़ का यानी कि स्कूल प्रॉपर्टी को हार्म पहुंचाने का किया था डिस्कस, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है। Second option, Mark is asked to leave the classroom due to his constant disruptions, ठीक है, इसको भी आप यहीं पे छोड़ दीजिए। Franny uses spray paint to write derogatory comments on the locker room wall and she is given a suspension, इसको भी छोड़ दीजिए। Miss Farmer tells her class that students who fail the mid term exam will be expected to stay after schooling for tutoring, ठीक। अब यहाँ पे ये स्टेटमेंट क्या बता रहा है, मिस फार्मर जो है ये कोई टीचर है, ये अपने बच्चों को बता रही है कि अगर आप mid term, mid term exam में फेल हुए तो आपको क्या किया जाएगा, आपको स्कूल के बाद रोका जाएगा, हर दिन स्कूल के बाद रोका जाएगा, आपको एक्स्ट्रा ट्यूटरिंग यानी कि एक्स्ट्रा क्लासेस दी जाएंगी। तो ये तो सस्पेंशन का एग्जाम्पल नहीं है। अब देखिए दूसरा, Mark is asked to leave the classroom due to his constant disruptions. Mark जो है वो क्लास में क्या कर रहा था, इनडिसिप्लिन क्रिएट कर रहा था, इसलिए उसको क्लास से बाहर निकाल दिया गया, ठीक है। तो क्लास से बाहर निकाल देने का मतलब ये नहीं है कि उसको सस्पेंड कर दिया, ठीक है। और कहीं पे भी डिसरप्शंस का मतलब क्या है, कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया गया कि उसने प्रॉपर्टी को हार्म किया है या किसी स्टूडेंट को मारा है, तो सेकेंड स्टेटमेंट भी नहीं आएगी। अब देखिए third statement, Franny uses spray paint, spray paint वो यूज़ करती है, वो पेंट यूज़ करती है to write derogatory comments on the locker room. Locker room wall जो है, ठीक है, मतलब जो रूम है, जो लॉकर रूम है जहाँ पे लॉकर्स वगैरह होते हैं, उसकी जो वॉल है उस पर वो क्या कर रही है, स्प्रे पेंट से गंदे गंदे कमेंट्स लिख रही है। And she is given a suspension, तो उसको सस्पेंड मिल गया क्योंकि उसने लॉकर रूम वॉल यानी कि वॉल जो दीवार है लॉकर रूम की, वो तो एक स्कूल प्रॉपर्टी है, एक कमरे की कमरा है वो, तो उस प्रॉपर्टी को उसने क्या किया, हार्म किया, तो उसको सस्पेंड कर दिया गया है। तो सेकंड जो है, थर्ड वाला जो है, that is the true example of suspension. ठीक, चलिए अभी आगे चलते हैं। A tiebreaker is an additional contest or period of play designed to establish a winner among tied contestants. Which situation below is the best example of a tiebreaker? देखिए क्या होता है जब कहीं पे मैच होता है, जब हम खेलते हैं, जो स्पोर्ट्स में रहा होगा उसको पता होगा, जब मैच होता है तो दो प्लेयर्स होते हैं, एक टीम, दो टीम की, दो टीम में प्लेयर्स होते हैं, एक तो ये वाली टीम होती है, एक तो ये वाली टीम होती है। मान लीजिए इन्होंने भी पाँच गोल कर लिए, इन्होंने भी पाँच गोल कर लिए फुटबॉल टीम में, मान लीजिए फुटबॉल टीम में, ठीक है, इन्होंने भी पाँच गोल कर लिए, इन्होंने भी पाँच गोल कर लिए सेम टाइम में, ठीक है। मान लीजिए टाइम था दस मिनट, दस मिनट में मैच ख़त्म होना था तो दस मिनट में इन्होंने भी पाँच गोल कर लिए, इन्होंने भी पाँच। अब विनर तो एस्टैब्लिश हुआ नहीं, अब हम क्या करेंगे, हम कैसे विनर निकालेंगे? तो, तो एक इसको बोलते हैं टाई होना, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक टाई ब्रेकर करते हैं, ठीक है, टाई ब्रेकर करते हैं। उस टाई ब्रेकर में हम लोग क्या करते हैं, उसमें हम देखते हैं कि कौन सा इन दो टीम्स में से कौन सा जीतेगा। अब देखिए, अब देखिए पहला बोल रहा है कि चारों ऑप्शंस दिए हैं आपको, इनमें से कौन सी एग्जाम्पल जो है वो टाई ब्रेकर की है। फर्स्ट है at half time the score is tied at twenty eight। बोल रहा है मान लीजिए अगर फोर्टी मिनट्स का मैच है तो हाफ टाइम कितना हुआ ट्वेंटी, तो हाफ टाइम पे टाई हो गया, इस टीम और इस टीम दो, इस टीम का भी ट्वेंटी एट गोल है, इस टीम का भी ट्वेंटी एट स्कोर है। तो अभी तो हाफ ही टाइम हुआ है ना, अभी तो फुल टाइम हुआ नहीं, हो सकता है बाकी के जो बीस मिनट बचे हैं उसमें से कोई टीम आगे निकल जाए और कोई टीम पीछे रह जाए, ठीक। तो ये तो टाई ब्रेकर की एग्जाम्पल नहीं हुई, ये टाई ब्रेकर की एग्जाम्पल नहीं हुई क्योंकि यहाँ पे हाफ टाइम लिखा हुआ, अगर आफ्टर फुल टाइम लिखा होता तो फिर टाई ब्रेकर की एग्जाम्पल होती। अब देखिए Mary and Megan have each scored three goals in the game, ठीक है। तो ये टाई की एग्जाम्पल है, यानी कि टाई हुआ है मैरी और मेगन के बीच में क्योंकि इसने भी तीन गोल किए हैं, उसने भी तीन गोल किए हैं, ठीक है, किसमें, गेम में। लेकिन हमें टाई ब्रेकर की एग्जाम्पल बतानी है, हमें टाई की एग्जाम्पल नहीं बतानी है, हमें टाई ब्रेकर की बतानी है। तो सेकंड ऑप्शन भी, सेकंड ऑप्शन भी फॉलो नहीं करेगा बिकॉज सेकंड ऑप्शन जो है वो टाई होने की एग्जाम्पल है, ना कि टाई ब्रेक करने की एग्जाम्पल है, ठीक। अब देखिए तीसरा क्या है, तीसरा है the referee tosses a coin to decide which team will have possession of the ball first. आपको पता है कि जब मैच होता है, क्रिकेट मैच होता है, तो कौन पहले बैट करेगा और कौन पहले बॉल करेगा, उसके लिए एक टॉस होता है, कॉइन, कॉइन टॉस करी जाती है। मान लीजिए अगर मैंने, मैं इस टीम में हूँ, अगर मैंने हेड बोला और हेड्स आया तो मुझे चॉइस मिलेगी कि मैं पहले बैट करूँ या बॉल करूँ। तो रेफरी ने क्या किया, टॉस किया ये देखने के लिए कि कौन सी टीम जो है पहले बॉल करेगी या पहले बैट करेगी। तो ये तो टाई ब्रेकर की एग्जाम्पल नहीं हुई, ठीक। अब देखिए चौथा, the sharks and the bears, ये एक टीम है और ये एक टीम है, ईच फिनिश्ड विद 14 पॉइंट्स, दोनों ने ख़त्म किया मैच चौदह चौदह पॉइंट से, इसके भी चौदह पॉइंट से, इसके भी चौदह पॉइंट से, ठीक। And they are now batting it out in a five minute over time. अब उनको पाँच मिनट दिया गया है, अब उनको पाँच मिनट दिया गया है। इस पाँच मिनट में जो चौदह से, मान लीजिए इस पाँच मिनट में शार्क्स ने क्या किया, सोलह गोल बनाए, मतलब चौदह थे इनके और दो गोल बनाए, चौदह स्कोर कर, सोलह स्कोर कर लिया इस पाँच मिनट में, और इनके चौदह थे तो इनके पंद्रह हो गए पाँच मिनट के, इस पाँच मिनट ओवर टाइम के बाद, तो ये टीम जीत गई। तो ये एक एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है जिसमें जिसमें क्या देखा जाता है, देखिए इसने दो गोल किए इस पाँच मिनट में, इसने एक गोल किया, तो विनर जो है ये बन गई, क्योंकि पिछला वाला टाई हो गया था उसमें कोई डिफरेंस नहीं था, तो इस वाले में इसने दो किए, इस वाले में इसने एक किया है, तो दो वाला जो है वो जीत गया है। तो वो फाइव मिनट जो है वो आपको लास्ट में दिया जाता है, उसमें जो ज़्यादा स्कोर करेगा वो जीत जाता है, वो टाई ब्रेक कर देता है, ठीक। तो डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन था। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है violating an apartment lease occurs when a tenant does something prohibited by the legally binding document that he or she has signed with the landlord. ठीक है, लैंडलॉर्ड कौन होता है, लैंडलॉर्ड होता है जिसका प्रॉपर्टी है, और टेनेंट कौन होता है, जो किराएदार होता है, ठीक है। तो लीज़ का मतलब क्या होता है, लीज़ होता है जो इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है। लैंडलॉर्ड ने कुछ कंडीशंस एंड टर्म्स के बेसिस पे इस किराएदार को लीज़ यानी कि इस एग्रीमेंट के बेसिस पे उसको कोई प्रॉपर्टी दी हुई है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। तो टेनेंट होता है किराएदार या खरीदने वाला बंदा, लैंडलॉर्ड होता है बेचने वाला या जिसका प्रॉपर्टी मेन है, और लीज़ होता है इन दोनों के बीच में जो अग्रीमेंट हुआ होगा। ओके, अब बोल रहा है, अब बोल रहा है कि violating an agreement, violating an lease, जो भी लीज़ होता है, एन अपार्टमेंट लीज़, ठीक है, एक लीज़ को वायलेट करना यानी कि एग्रीमेंट को वायलेट कब हो जाता है, occurs when a tenant, tenant यानी कि किराएदार, मतलब जो अग्रीमेंट हुआ था, जो लीज़ हुआ था उसका वायलेशन, ठीक, तब होता है जब क्या, किराएदार डज समथिंग प्रोहिबिटेड, किराएदार कुछ ऐसी चीज़ करे by the legally binding document that he or she has signed with the landlord. मतलब अगर वो, अगर वो मान लीजिए इनके बीच में लीज़ हुआ था, तो लीज़ में अगर दो चीज़ें मेंशन की गई है, अगर वो उन दो चीज़ों को वायलेट करता हो, कौन, टेनेंट यानी कि किराएदार उन दो चीज़ों को वायलेट करता हो, इन दो चीज़ों को, तो वो लीज़ को वायलेट कर देता है, ठीक है, अग्रीमेंट को ही वायलेट कर देता है। I hope समझ आ गई होगी चीज़। अब देखिए बोल रहा है बीच which which situation below is the best example of violating an apartment lease. नीचे दिए गए चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन लीज़ का वायलेशन करने का एग्जाम्पल है। देखिए चलिए पढ़ते हैं ऑप्शंस।
ऑप्शन है Tim has decided to move to another city, so he calls his landlord to tell him that he is not interested in renewing his lease when it, uh, when it expires next month. देखिए मान लीजिए ये टिम जो है इसने तीन मंथ के लिए एक अग्रीमेंट किया है, ठीक है, तीन मंथ के लिए एक अग्रीमेंट किया है, किसके साथ, लैंडलॉर्ड के साथ। लेकिन अब तीन मंथ के बाद, दो मंथ के बाद, दो मंथ के बाद इसको क्या लग रहा है कि अब मुझे कहीं और पे शिफ्ट करना है, ठीक, कहीं और पे शिफ्ट करना है। तो इसने क्या किया, इसने अपने लैंडलॉर्ड को कॉल किया और उसको बोला दो महीने तो मुझे हो गए हैं, अब जो तीसरा मंथ है, तीसरे मंथ के बाद मैं लीज़ को रिन्यू नहीं करूँगा, ठीक है। लीज़ जो होता है ना, अगर वो तीन मंथ्स के लिए है फिर आप उसको रिन्यू करके फिर से तीन मंथ तक एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि तीन मंथ के लिए अगर आप किराए पे रह रहे हैं फिर आपको कुछ काम पड़ गया तो आप तीन मंथ के लिए और किराए पे रह सकते हैं, इसी लीज़ को, सेम लीज़ को आपको रिन्यू करना होता है। तो इसने, इसने अपने, अ, इसको लैंडलॉर्ड को कॉल किया और बोला अभी तो मुझे दो मंथ हो गए हैं, अब जो मुझे तीसरा मंथ होगा, तीसरे मंथ के बाद मुझे रिन्यू नहीं करना है लीज़, क्योंकि मुझे शिफ्ट करना है, ठीक है। तो ये तो कोई बुराई की बात नहीं है, ठीक है। इसने तो लैंडलॉर्ड को सीधा सीधा बोल दिया Tim has decided to move to another city, क्योंकि उसको दूसरी सिटी में जाना था। सो उसने अपने लैंडलॉर्ड को कॉल किया और उसको बोला कि he is not interested in renewing his lease, वो अपनी लीज़ को रिन्यू नहीं करेगा जब वो एक्सपायर हो जाएगी नेक्स्ट मंथ के बाद, जब वो अपने टाइम पीरियड के बाद एक्सपायर हो जाएगी तो वो छोड़ जाएगा, ठीक है। ये तो ठीक है, ठीक है, ये तो वायलेट, लीज़ को वायलेट करने की एग्जाम्पल नहीं है, ओके। अब देखिए Valerie recently lost her job and इसको भी आप छोड़ दीजिए। Mark writes a letter to his landlord, Mark ने अपने लैंडलॉर्ड को एक लेटर लिखा, उसमें क्या लिखा उस लेटर में, उसमें लिखा that lists numerous complaints about the apartment he has agreed to rent for two years, ठीक है। अब देखिए मार्क जो है उसने लैंडलॉर्ड के साथ एक अग्रीमेंट किया है, अग्रीमेंट कितने साल के लिए किया है, दो साल के लिए, दो साल के लिए। अब मार्क क्या कर रहा है, इस लैंडलॉर्ड को बोल रहा है कि मुझे बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही हैं, ठीक है। तो इस मार्क ने इस लैंडलॉर्ड को क्या किया, एक लेटर लिखा और उस लेटर में क्या लिखा, उन सारी कंप्लेंट्स का लिस्ट बनाया। तो वो तो वायलेट करने की बात है ही नहीं, किराएदार को अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो लैंडलॉर्ड को बेशक लिख सकता है, चाहे वो लिखे, चाहे वो फ़ोन करे, चाहे वो फेस टू फेस बोले, वो कैसे भी बोल सकता है। तो मार्क ने भी वही किया, तो ये लीज़ का वायलेशन नहीं है, ठीक। तो ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। अब देखिए second, Valerie recently lost her job and for the last three months has neglect, has neglected to pay her landlord the monthly rent. देखिए अब जो वैलेरी है, वैलेरी एक इंसान है, ठीक है, उसको क्या हुआ है, उसने अपना जॉब खो दिया है। तो अभी जो तीन, पिछले तीन मंथ्स का रेंट है, पिछले तीन मंथ्स का रेंट जो है वो अपने लैंडलॉर्ड को नहीं पे कर पाया है। They agreed upon in writing, ठीक है, जो उन्होंने जिस रेंट पे उन्होंने अग्रीमेंट किया हुआ था कि आप पर मंथ, हो सकता है, अ, वैलेरी ने और लैंडलॉर्ड ने एक अग्रीमेंट किया हो कि पर मंथ आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ देना पड़ेगा किराया, लेकिन पिछले तीन महीने से वैलेरी ने ये किराया नहीं दिया है क्योंकि उसका जॉब लॉस्ट हो गया है।
And in writing when she moved into her apartment, ठीक है, एट मंथ्स अगो। तो आठ आठ महीने पहले वो अपार्टमेंट में आई थी, पाँच महीने का तो उसने ठीक ठीक से दिया था, लेकिन पिछले तीन मंथ से वो नहीं दे पा रही है। तो ये एक अग्रीमेंट का क्या है, ये एक अग्रीमेंट का वायलेशन है, क्योंकि वो पिछले तीन मंथ से रेंट ही नहीं दे रही है, जबकि मंथ खत्म होने के बाद रेंट देना होता है। तो सेकेंड पार्ट जो है that is the best example of violating a an apartment lease, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, an informal gathering occurs when a group of people get together in a casual relaxed manner, ठीक है। बोल रहा है कि इनफॉर्मल, इनफॉर्मल यानी कि जिसमें हमें कोई भी, यानी कि जिसमें हमें कोई भी इनफॉर्मल यानी कि कोई भी हमें कोई स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते, हम अपनी मर्ज़ी से जैसे मर्ज़ी आ सकते हैं, गैदर हो सकते हैं, जैसे मर्ज़ी कपड़े पहन सकते हैं, जिस मर्ज़ी प्लेस पे गैदर हो सकते हैं, ठीक है। तो इनफॉर्मल गैदरिंग बोल रहा है तब होती है कब, जब एक ग्रुप ऑफ पीपल आता है, वो गेट टुगेदर यानी कि इकट्ठे हो जाते हैं in a casual relaxed manner, means casually आते हैं और बैठते हैं ग्रुप वाइज, जैसे फ्रेंड्स बैठते हों, जैसे फ्रेंड्स बैठते हैं, ठीक है। तो which situation below is the best example of an informal gathering. तो नीचे आपको चार सिचुएशंस दी हैं, इन चारों में से कौन सी ऐसी सिचुएशन है जो इनफॉर्मल गैदरिंग की एक सूटेड एग्जाम्पल है, ठीक। अब देखिए क्या क्या दिया गया है। The book club meets on the first Thursday evening of every month. देखिए बुक क्लब जो है वो हमेशा एवरी मंथ, एवरी मंथ जो है उन्होंने एक प्लानिंग कर रखी होती है कि एवरी मंथ के इवनिंग में थर्सडे को, एवरी मंथ का जो थर्सडे आता है, फर्स्ट थर्सडे, जो हर एक मंथ में पहला थर्सडे आएगा, फर्स्ट थर्सडे आएगा, उसकी इवनिंग को हम मीट किया करेंगे। तो ये इनफॉर्मल नहीं है, एक फॉर्मल गैदरिंग है, क्योंकि इसकी पूरी प्लानिंग हो जाती है, ठीक। और ये बुक क्लब है तो बुक से रिलेटेड है, तो it is a formal gathering, ठीक। अब देखिए सेकंड क्या है, After finding out about his promotion, इसको अभी छोड़ दीजिए यहीं पे। Mark sends out twenty five invitations for the bridal shower she is giving for her sister. देखिए उसने इनविटेशन भेजा है, किसने, मैरी ने। मैरी ने इनविटेशन भेजा है और उसने क्या बोला है, सेंड्स आउट 25 इनविटेशन, पाँच पच्चीस लोगों को उसने इनवाइट किया है for the bridal shower she is giving for her sister, ठीक है। अपनी सिस्टर के लिए वो क्या कर रहे हैं, ब्राइडल शावर यानी कि अपनी सिस्टर के लिए एक वो पार्टी थ्रो कर रही है, तो उसके लिए उसने 25 लोगों को इनवाइट किया है। तो ये भी एक फॉर्मल गैदरिंग है, क्योंकि यहाँ पे क्या आएंगे, लोग बहुत ड्रेस्ड होकर आएंगे, एक पर्टिकुलर टाइम पे आएंगे, पर्टिकुलर प्लेस पे आएंगे, ठीक है, बहुत ही फॉर्मल गैदरिंग है ये भी, ओके। अब देखिए fourth, whenever she eats at Mexican restaurant Clara seems to run into Peter, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि आ, मतलब इससे ये नहीं बोल रहा, बोल रहे हैं कि जब भी वो क्या खाती है, मैक्सिकन रेस्टोरेंट में जाती है तो क्लारा जो है वो पीटर के पास चली जाती है। तो इसका कोई भी ये इनफॉर्मल गैदरिंग नहीं है, ठीक है, क्योंकि group of people, group of people होना चाहिए और ये इनफॉर्मल गैदरिंग का कुछ स्टेटमेंट से कुछ रिलेट नहीं कर रहा है, ठीक है। अब देखिए, अब सेकंड पार्ट देखिए, after finding out about his promotion, Jeremy, Jeremy जो है जैसे उसने सु, सुना कि उसका प्रमोशन हो रहा है, एंड अ फ्यू को वर्कर्स, तो जेरेमी और उसके कुछ co workers decided to go out for a quick drink after work. देखिए क्या हुआ, जब जेरेमी ने, जेरेमी को पता चला कि उसका प्रमोशन हुआ है, तो जेरेमी ने क्या किया, एक तो जेरेमी और उसके साथ क्या किया, कुछ को वर्कर्स जो है उन्होंने डिसाइड किया कि हम कहाँ पे जाते हैं, ड्रिंक करने जाते हैं। तो ड्रिंक करेंगे यानी कि कुछ ना कुछ वाइन वगैरह बीवरेज वगैरह पियेंगे, तो वाइन या कुछ पियेंगे, तो ये तो इनफॉर्मल हो गई, जहाँ पे ये ड्रिंकिंग वगैरह चलता है वो इनफॉर्मल गैदरिंग होती है। तो वो इनफॉर्मल गैदरिंग होगी क्योंकि जेरेमी और उसके को वर्कर्स जो है वो ड्रिंक करने जाएंगे कहाँ पे, quick for a quick drink after work, काम के बाद वो जल्दी जल्दी, मतलब पहले से प्लान नहीं था, उसी टाइम उन्होंने प्लान किया, उसी टाइम पे उन्होंने सोचा कि कहीं जाएंगे और ड्रिंक करेंगे, तो वो इनफॉर्मल गैदरिंग में आता है जहाँ पे ये ड्रिंक होती है या स्मोकिंग होती है, या अगर आप मान लीजिए you know club हो गया, कौन सा क्लब जो जहाँ पे वो ड्रिंकिंग वगैरह चलती है, आपको पता है ना, जहाँ पे एडोलसेंट्स जाते हैं, जहाँ पे ड्रिंकिंग वगैरह चलती है, तो वो सारी जो एग्जाम्पल है वो किसकी एग्जाम्पल है, वो इनफॉर्मल गैदरिंग की एग्जाम्पल है, ठीक है। तो यहाँ पे बीच वाला सेकंड वाला जो पार्ट है that will be informal gathering. अब देखिए जो ये क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं, ज़रूरी नहीं है कि इन इन्हीं क्वेश्चंस में से आपको कोई ना कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए। ये लेक्चर मैंने आपको कंसेप्ट्स क्लियर करने के लिए बोला है कि जो क्या कहते हैं इसको, एड्रेस मैचिंग में कैसे कैसे आ सकता है। हो सकता है क्वेश्चन में आपको कोई भी ऐसी वेग स्टेटमेंट दिए हो, कोई भी चीज़ उसमें एक्सप्लेन किया हो, ठीक है, और फिर उसके बेसिस पे आपको चार स्टेटमेंट्स दिए हो और चार स्टेटमेंट्स में से आपको एक स्टेटमेंट ऐसा चूज़ करना है जो इस स्टेटमेंट को, जो इस क्वेश्चन को डिफाइन कर रहा होगा या जो इस क्वेश्चन की एग्जाम्पल होगा, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है जो मैंने एग्जाम्पल्स दिए हैं वही वही आएंगे, वो एग्जाम्पल्स बस आपको समझाने के लिए दिया है, आपको एक आइडिया देने के लिए दिया गया है। I hope आपको समझ आ गया होगा कि जो भी एड्रेस मैचिंग में है आपको वहाँ पे एक चीज़ क्वेश्चन में एक्सप्लेन की होती है और फिर उसी चीज़ के बेसिस पे आपको चार चीज़ें बताई गई होती हैं। जो ऑप्शन क्वेश्चन में दी गई चीज़ के साथ मिलता है उस ऑप्शन को आप टिक करते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपके अपने माइंड के ऊपर है। इसमें ऑब्वियसली प्रैक्टिस तो चाहिए, REASONING में हर किसी पोर्शन में प्रैक्टिस चाहिए, लेकिन एड्रेस मैचिंग में आपको उस टाइम पे जो दिमाग में सोच वगैरह, जो REASONING एबिलिटी आपको डेवलप करनी होती है वो काम आती है, ठीक है। उस टाइम पे आपका जो सोच है, जो आपको किस तरीके से क्वेश्चन समझ आया, फिर उसके बेसिस पे you know answer करना, वो मैटर करता है। मतलब इसमें प्रैक्टिस कम मैटर करता है। क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे जो जो आप प्रैक्टिस करेंगे, बट हाँ आपको एक आइडिया लग जाता है, तो इसलिए मैंने आपको क्वेश्चन वो इस लेक्चर में तो आपको आइडिया लग ही गया होगा। अगर आप इस टॉपिक की प्रैक्टिस ना भी करें तो तो भी चल जाएगा, बट कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। अगर आपको ये लेक्चर फ्रूटफुल लगा है और इंटरेस्टिंग भी लगा है तो लाइक ज़रूर करना और वीडियो को शेयर भी करना। अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then good bye, thank you.